नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अध्ययन कर रहे हैं we are not afraid to die if we can all be together chapter के शेष बचे भाग का। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं इस चैप्टर को पूरी तरह से खत्म कर दूंगा और आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर खत्म होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमने यहाँ पर अध्ययन कर लिया था यहाँ तक। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगा। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे Class 11th का एनसीईआरटी इंग्लिश का एक स्पेशल प्लेलिस्ट बना दिया मैंने, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए क्या कहते हैं कि the night dragged, ये नाइट यानी जो रात थी, ड्रैग्ड बीत गई, ड्रैग्ड मतलब धीरे धीरे बीत गई, on with an endless, endless मतलब होता है कभी ना खत्म होने वाली, bitterly cold routine, bitterly cold routine अत्यधिक ठंडे कार्यक्रम के साथ, ऑफ पंपिंग, पंपिंग मतलब पंप से पानी बाहर निकालने के, स्टीयरिंग, स्टीयरिंग का मतलब होता है भैया आप यहाँ पे स्टीयरिंग का मतलब है नाव को संभालना, एंड वर्किंग और काम करते हुए द रेडियो, रेडियो पर काम करते हुए। तो हम पहले इतना समझ लेते हैं। The night यह रात ड्रैग्ड ऑन धीरे धीरे बीत गई, विथ एन एंडलेस, एंडलेस का मतलब यहाँ पे होता है कभी ना खत्म होने वाला, लेकिन यहाँ पे जो मतलब है यहाँ पे हम उसको कहेंगे लगातार। ठीक है, यहाँ पे हम क्या कहेंगे लगातार, यानी जो रात थी वह बीत गई लगातार अत्यधिक ठंडे कार्यक्रम के साथ ऑफ पंपिंग, यानी पंप से पानी बाहर निकालने के अत्यधिक ठंडे कार्यक्रम के साथ, नाव को संभालते हुए और रेडियो पर काम करते हुए रात बीत गई। नहीं समझ में आया? फिर से, the night dragged on, यह रात बीत गई, विथ एन एंडलेस लगातार, bitterly cold routine of pumping लगातार पंप से बाहर पानी बाहर निकालने में, लगातार पंप से पानी बाहर निकालने में, नाव को संभालने में, एंड वर्किंग ऑन रेडियो और रेडियो पर काम करने में यह यह रात बीत गई। सीधी सी बात है, समझ में आ गई बात? यानी यह जो रात थी वह लगातार पंप से पानी बाहर निकालते हुए, नाव को संभालते हुए और रेडियो पर काम करते हुए बीत गई। We were getting no replies, और we were getting no replies हमें कोई उत्तर नहीं मिल रहा था, हमें उत्तर नहीं मिल रहा था टू our Mayday calls. आपने सुना होगा, मूवीज वगैरह में देखा होगा, बोलते हैं ना कि मेडे मेडे प्लेन गिर रहा है, मेडे मेडे हम लोग गिर रहे हैं, मेडे मेडे। मेडे मतलब होता है आपत्ति के समय भेजे गए सिग्नल। ठीक है, तो हमारे आपत्ति के समय भेजे गए सिग्नल का हमें कोई रिप्लाई नहीं मिल रहा था, यानी हमें कोई उत्तर नहीं मिल रहा था। विच वाज नॉट सरप्राइजिंग, और यह आश्चर्यजनक बात नहीं थी, आश्चर्यजनक बात नहीं थी। क्यों नहीं थी? In this remote corner of the world, क्योंकि हम वर्ल्ड संसार के रिमोट कॉर्नर एक कोने में है, एक सुदूर कोने में है, इसीलिए यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी। आगे देखिए, शुइस हेड, मैं रिवीजन नहीं करवा रहा क्योंकि नीचे भी दिया है, आप हिंदी देख सकते हैं, ठीक है। और एक दूसरी बात, आप वीडियो को, क्योंकि ये ज़्यादा, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इसलिए आप वीडियो को पीछे करके भी देख सकते हैं अगर ना समझ में आए तो। देखिए, सुइस हेड, सुई का सर जो था, हेड स्वॉलन, सूज गया था, अलार्मिंगली, चिंताजनक रूप से। सुई का जो सर था वो चिंताजनक रूप से सूज गया था, यानी उसका सर इतना सूज गया था कि उसकी चिंता होने लगी थी। She had two enormous black eyes, she had two enormous black eyes, she had उसके पास थी टू दो इनॉर्मस ब्लैक आइज बड़ी काली आंखें, उसके पास दो बड़ी काली आंखें थी, इसका मतलब उसकी आंखें सूजकर बड़ी हो गई थी, ठीक है। एंड now और अब, सी शोड अस उसने हमें दिखाया, और अब उसने हमें दिखाया अ डीप कट एक गहरा घाव ऑन हर आर्म अपनी भुजा पर, अपनी बाह पर, और अब उसने अपनी बाह पर हमें एक गहरा घाव दिखाया, यानी उसको गहरी चोट लग गई थी। When I asked why she hadn't made more of her injuries before this, और क्या कहते हैं कि when I asked, जब मैंने पूछा, why she hadn't made more, कि उसने क्यों नहीं बताया, ऑफ हर इंजरीज अपने घाव के बारे में, अपनी चोट के बारे में, बिफोर दिस इससे पहले। तो जब मैंने उससे पूछा कि उसने इससे पहले अपनी चोट के बारे में मुझे क्यों नहीं बताया, सी रिप्लाइड, उसने उत्तर दिया, I didn't want to worry you, मैं आपको परेशान नहीं करना चाहती थी, यानी मैं आपको चिंतित नहीं करना चाहती थी। वरी मतलब होता है चिंता, तो मैं आपको चिंतित नहीं करना चाहती थी। वेन तब, you were trying to save us all, जब आप हम सभी को बचाने की कोशिश कर रहे थे, सेव अस ऑल यानी हम सभी को बचाने की ट्राइंग कोशिश कर रहे थे, तो मैं आपको तब चिंतित नहीं करना चाहती थी जब आप हम सभी को बचाने की कोशिश कर रहे थे। आगे चलते हैं। आगे कहते हैं कि बाय मॉर्निंग ऑन जनवरी थ्री, तीन जनवरी की सुबह तक, एक एक लाइन को समझते चलिए, छोटा छोटा करके समझा दूंगा, ठीक है। तो by morning on January three, तीन जनवरी की सुबह तक, the pumps, पंपों ने had the water level sufficient, वाटर लेवल पानी के स्तर को सफिशियंट अंडर कंट्रोल, लगभग अंडर कंट्रोल कर लिया था, यानी पानी के स्तर को लगभग इतना नियंत्रित कर लिया था फॉर अस हमारे लिए to take two hours rest कि हम दो घंटे का आराम कर सकें इन रोटेशन बारी बारी से। ठीक है, यानी तीन जनवरी की सुबह तक पंपों ने द वाटर लेवल पानी के स्तर को सफिशियंट अंडर कंट्रोल इतना, यानी इतना नियंत्रित कर लिया था, यानी पानी के स्तर को इतना नियंत्रित कर लिया था for us to take two hours rest कि हम सभी दो घंटे का आराम कर सके बारी बारी से। यानी तीन जनवरी की सुबह तक पंपों ने पानी के स्तर को इतना नियंत्रित कर लिया था कि हम सभी बारी बारी से दो दो घंटे का आराम कर सके, यानी सभी लोग एक साथ आराम नहीं कर सकते थे। यानी जैसे चार लोग हैं तो एक जन चले गए तो तीन लोग यहीं रहेंगे, फिर एक जन चले गए तो जब वो वापस आएँगे तो दूसरा बंदा जाएगा, इस तरह से। ठीक है, बारी बारी से आराम करना। बट लेकिन we still had a tremendous leak, यानी हमारे पास स्टिल अभी भी आर ट्रेमेंडस लीक, यानी हमारे पास अभी भी एक बहुत बड़ा लीक था, छेद था, नाव में अभी भी एक बहुत बड़ा छेद था, somewhere below the water line, water line जहाँ से पानी आता है, ठीक है, तो वाटर लाइन को वाटर लाइन ही बोला जाता है, ठीक है, तो ट्रेमेंडस लीक, लेकिन अभी भी कहीं पर एक बड़ा छेद था somewhere below the water line, water line के नीचे, ठीक है, लेकिन अभी भी वाटर लाइन के नीचे कहीं पर एक बड़ा छेद था। एंड ऑन चेकिंग, और जाँच करने पर, और जाँच करने पर I found, मैंने पाया that nearly all the boat's main rib frames, देखिए बोट्स मेन रिब फ्रेम्स, इसका मतलब होता है मुख्य लकड़ियों का फ्रेम, नाव का मुख्य लकड़ियों का फ्रेम, ठीक है, जैसे हमारा घर बनता है तो हमारे घर के लिए मुख्य क्या है, जो उसकी नींव होती है ना, नींव पर ही तो घर टिका होता है, तो उसी तरह से जिस पर पूरी नाव टिकी होती है उसे बोलते हैं बोट्स मेन रिब फ्रेम, ठीक है। तो नाव का मुख्य लकड़ियों का फ्रेम वर स्मैश्ड, टूट गया है, ठीक है, मैंने पाया, जाँच करने पर मैंने पाया कि नाव की मुख्य लकड़ियों का फ्रेम टूट गया है, डाउन टू द कील, और टूटकर कील पर गिर गया है। कील मतलब होता है नाव तल, नाव का तल, नाव का तल यानी नीचे का भाग, तो कील को कील ही बोलिए, ठीक है। और जाँच करने पर मैंने पाया कि नाव की मुख्य लकड़ियों का फ्रेम टूटकर कील पर, नाव की कील पर गिर गया है। कील को बोलते हैं नाव तल, जैसे भू तल होता है यानी भूमि का तल जिस पर हम लोग चलते हैं, उसी तरह से नाव तल होता है, ठीक है। In fact down to the keel, in fact there was nothing, और वास्तव में देयर वाज नथिंग, वहाँ पर कुछ नहीं था, होल्डिंग पकड़ने के लिए, अब the whole section of the starboard hull, starboard hull नाव के यानी जहाज के दाहिने तरफ के हिस्से को पकड़ने के लिए, पूरे होल मतलब पूरे, तो नाव के दाहिने तरफ के पूरे हिस्से को पकड़ने के लिए इनफैक्ट वास्तव में देयर वाज नथिंग, कुछ भी नहीं था वहाँ पर। और वहाँ पर नाव के दाहिने तरफ के हिस्से को पूरी तरह से पकड़े रखने के लिए कुछ भी नहीं था, एक्सपेक्ट बजाय अ फ्यू कबर्ड पार्टीशन, अलमारी के कुछ हिस्से के अलावा, कुछ अंश के अलावा वहाँ पर कुछ भी नहीं था, ठीक है। यहाँ पे दिया है ना कि अलमारियों के खानों के और किसी चीज पर टिका न था, यानी कहने का मतलब ये है कि वहाँ पर अब वास्तव में नाव के दाहिने तरफ के पूरे हिस्से को पकड़ने के लिए अलमारी के कुछ हिस्सों के अलावा कुछ नहीं था। आगे देखिए क्या कहते हैं, अगर ये नहीं समझ में आया तो फिर से देखिए कि इनफैक्ट वास्तव में there was nothing holding up a whole section of the starboard hull, वास्तव में जहाज का दाहिना तरफ का हिस्सा, ठीक है, स्टारबोर्ड हल यानी जहाज के दाहिने तरफ के हिस्से को पूरी तरह से, यानी पूरे जहाज के दाहिने तरफ के पूरे हिस्से को पकड़ने के लिए वास्तव में वहाँ पर कुछ भी नहीं था। कबर्ड पार्टीशन, पार्टीशन मतलब भाग, तो अलमारी के कुछ अंश के अलावा, कुछ भाग के अलावा जहाज के दाहिने तरफ के हिस्से को पकड़ने के लिए वहाँ पर कुछ भी नहीं था। अब इससे ज़्यादा आसान और कुछ नहीं हो सकता, आप अपने हिसाब से पढ़ लेंगे इसको। आगे कहते हैं कि वी हैड सर्वाइव्ड, हम बच गए थे फॉर फिफ्टीन आवर्स, पंद्रह घंटों तक, since the wave hit, wave मतलब लहर से हिट, टकराने के बाद, यानी लहर से टकराने के पंद्रह घंटे बाद तक भी हम जीवित थे, यानी लहर से टकराने के पंद्रह घंटे बाद तक तो हम बचे रहे। But wave walker, wave walker उनकी नाव का नाम था, बट वेव वॉकर, लेकिन wave walker won't hold together long enough, यानी वेव वॉकर इतनी लंबी दूरी तक नहीं चल सकती, फॉर अस हमारे साथ, टू रीच ऑस्ट्रेलिया, यानी ऑस्ट्रेलिया पहुँचने तक, वेव वॉकर पूरी तरह से नहीं बच सकती। कहने का मतलब है कि नाव की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब थी, वो टूट जाएगी और अब इनको ये ऑस्ट्रेलिया नहीं पहुँचा सकती, इसलिए ये कहते हैं कि wave walker won't hold together, यानी वोंट होल्ड टुगेदर, नाव जो है वो टूट जाएगी। होल्ड टुगेदर मतलब साथ रहना, उसके सभी हिस्से साथ नहीं रहेंगे, यानी नाव टूट जाएगी। Long enough for us to reach Australia, Australia पहुँचने से पहले, यानी ऑस्ट्रेलिया पहुँचने से पहले ही वेव वॉकर टूट जाएगी। I checked our charts, मैंने अपने चार्ट्स को, यानी अपने चार्ट का जांचा, निरीक्षण करना, जांचना, मैंने अपने चार्ट को जांचा एंड कैलकुलेटेड और गणना की that there were two small islands, मैंने अपने चार्ट को जांचा और गणना की दैट की there were two small islands, कि दो छोटे द्वीप हैं अ फ्यू हंड्रेड किलोमीटर्स, कुछ लगभग, देखिए फ्यू मतलब कुछ, हंड्रेड मतलब सौ किलोमीटर्स, कुछ सौ किलोमीटर की दूरी पर टू the east, पूर्व में। यानी मैंने अपने चार्ट्स को जांचा और यह गणना की कि there were two small islands, की दो छोटे द्वीप हैं a few hundred kilometres to the east, पूर्व, पूर्व में कुछ सौ किलोमीटर की दूरी पर दो छोटे द्वीप हैं। देखिए इस लाइन को ध्यान से समझना है आपको। वन ऑफ देम, उनमें से एक, आइल एमस्टर्म, Amsterdam was a French scientific base, उनमें से एक का नाम आइल एम्स्टर्डम है, ठीक है, उनमें से एक का नाम क्या है, आइल एम्स्टर्डम था। वाज अ फ्रेंच, और वह फ्रेंच यानी फ्रांस के साइंटिफिक बेस यानी फ्रांस का वैज्ञानिक केंद्र था। उनमें से एक का नाम आइल एम्स्टर्डम था और वह फ्रांस का वैज्ञानिक केंद्र था। Our only hope, हमारी केवल आखिरी उम्मीद, वाज टू रीच, पहुँचना था, these in pinpricks in the vast ocean. इस pinpricks in the vast ocean का मतलब होता है विशाल, नीचे देखिए विशाल सागर में इन दो सुई के छेदों जैसे, ठीक है, pinpricks in the vast ocean, विशाल सागर में इन दो सुई के छेदों जैसे द्वीपों पर पहुँचना, रीच मतलब पहुँचना, was our only hope was, हमारी आखिरी उम्मीद थी, ठीक है, यानी हमारी आखिरी उम्मीद विशाल सागर में इन दो सुई जैसे छोटे दो सुई के छेदों जैसे द्वीपों पर पहुँचना हमारी आखिरी उम्मीद थी, ठीक है। But unless the wind and seas abated, लेकिन अनलेस जब तक the wind हवा एंड सीज और समुद्र अबेटेड शांत नहीं हो जाता, लेकिन जब तक समुद्र और हवा शांत नहीं हो जाता, so we could hoist sail, हमने अपनी यात्रा रोकनी होगी, यानी हमें यात, हम यात्रा नहीं कर सकते जब तक समुद्र और वायु शांत नहीं हो जाती, यानी समुद्र और हवा शांत नहीं हो जाती, हम यात्रा नहीं कर सकते। Our chances would be slim indeed, यानी our chances would be slim indeed मतलब हमारे बचने की आशा बहुत कम है, हम बच नहीं सकते, ठीक है। The great wave had put our auxiliary engine out of action. The great great wave, उस बड़ी लहर ने had put our auxiliary engine, हमारा सहायक इंजन आउट ऑफ एक्शन खराब कर दिया है। उस विशाल लहर ने, वो विशाल लहर जिससे इनका टकराव हुआ था, उस विशाल लहर ने हमारे सहायक इंजन को खराब कर दिया है, बेकार कर दिया है, ठीक है। कहते हैं कि ऑन जनवरी फोर, चार जनवरी को after thirty six hour of continuous pumping, लगातार पंप मतलब पानी बाहर निकालना, तो लगातार छत्तीस घंटे तक पानी को बाहर निकालने पर, यानी लगातार छत्तीस घंटे तक पंप करने के बाद लगभग चार जनवरी को we reach the last few centimetres of water. Reached यानी पानी जो था लास्ट फ्यू सेंटीमीटर्स, कुछ ही सेंटीमीटर रह गया, यानी चार जनवरी को लगातार छत्तीस घंटे तक पंप करने के बाद पानी का स्तर कुछ सेंटीमीटर तक ही रह गया। Now we had only to keep pace, अब हमें उतना ही पानी बाहर निकालना था विद the water, यानी अब हमें उतना ही पानी बाहर निकालना था स्टिल कमिंग इन, जो अब अंदर आ रहा था। कहने का मतलब है कि जो छेद से पानी अंदर आ रहा था, स्टिल कमिंग इन, जो पानी अब छेद से अंदर आ रहा था, we had only to keep pace with the water, अब हमें केवल उतना ही पानी बाहर निकालना था, यानी पानी का स्तर सामान्य हो गया था लगभग। We could not set any sail on the main mast. Main mast यानी मुख्य मस्तूल, मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था, चित्र भी दिखाया था, ठीक है, अभी भी आ रहा है चित्र आपके सामने। मुख्य मस्तूल पर we can not set any sail, हम यात्रा नहीं कर सकते थे, यानी मुख्य मस्तूल के सहारे हम यात्रा नहीं कर सकते थे। Pressure on the rigging, pressure मतलब दबाव, ऑन the rigging, rigging का मतलब होता है जहाज की रस्सियाँ, इससे जहाज की रस्सियों पर इतना दबाव पड़ता, would simply pull the damaged, जिससे कि क्षतिग्रस्त damage section of hull apart, यानी हुल मतलब जहाज के क्षतिग्रस्त पतवार अपार्ट टूट जाती, अलग हो जाती।
ठीक है, तो हम मेन मुख्य मस्तूल के भरोसे पर यात्रा नहीं कर सकते थे, क्योंकि इससे जहाज की रस्सियों पर इतना दबाव पड़ता कि क्षतिग्रस्त पतवार टूटकर अलग हो जाती। So we hoisted the storm jib. Storm jib तिकोना पतवार, वो तिकोना पाल। सो वी होस्टेड, हमने लहराया द स्टॉर्म जिप, तिकोना पाल, इसीलिए हमने तिकोना पाल लहराया। एंड हीडेड, और चल दिए, फॉर वेयर, उस तरफ, I thought, where I thought, जहां मुझे लगता था, द टू आइसलैंड्स वर, दो द्वीप हैं। ठीक है, इसलिए हमने अपना तिकोना पाल लहराया और उस दिशा में चल दिए जिस दिशा में मुझे लगता था कि वो दो छोटे द्वीप हैं। Mary found some corned beef. Mary, Mary नमकीन बीफ ले आई, नमकीन मांस ले आई, एंड क्रैक्ड बिस्किट, और क्रैकर बिस्किट यानी कुरकुरे बिस्किट ले आई। मैरी नमकीन मांस और कुरकुरे बिस्किट ले आई। And we ate our first meal, और हमने अपना पहला भोजन किया इन ऑलमोस्ट टू डेज, लगभग दो दिन बाद। और हमने लगभग दो दिन बाद अपना पहला भोजन किया। आगे चलते हैं। But our respite was short lived. Respite respite मतलब आराम, विश्राम। तो बट our respite, लेकिन जो हमारा आराम था, वाज शॉर्ट लिव्ड, वो छोटा था, यानी हम बहुत ज्यादा देर तक आराम नहीं कर सके। एट फोर पी एम, लगभग चार बजे, ब्लैक क्लाउड्स, काले बादल, began building up behind us, हमारे पीछे बनना शुरू हो गए। हमारे पीछे चार बजे काले बादल बनना शुरू हो गए। विद इन द आवर, और लगभग घंटे भर में, द वाइंड, हवा, वाज बैक टू फोर्टी नॉट्स, चालीस समुद्री मील, नॉट्स मैंने बताया था ना, समुद्री मील। तो और लगभग घंटे भर में हवा की रफ्तार चालीस समुद्री मील हो गई। एंड the सी, और समुद्र वर गेटिंग हाइयर, ऊंचा उठने लगा। घंटे भर में हवा की रफ्तार चालीस समुद्री मील तक हो गई और समुद्र ऊंचा उठने लगा। The weather continued to deteriorate throughout the night. Throughout the night यानी सारी रात द वेदर मौसम कंटिन्यूड टू डिट्रॉइट यानी पूरी रात मौसम बदलता रहा। ये मैं कैमरा में देख के पढ़ाता हूँ इसलिए थोड़ा सा मीनिंग का उच्चारण गलत हो जाता है, मैनेज कर लिया करिए, ठीक है। तो पूरी रात मौसम बदलता रहा यानी खराब होता रहा, पूरी की रात मौसम खराब होता रहा। And by dawn on January five, और पांच जनवरी की सुबह पाँच जनवरी की सुबह our situation was again desperate, हमारी स्थिति फिर से निराशाजनक हो गई। और पाँच जनवरी की सुबह हमारी स्थिति फिर से निराशाजनक हो गई। आगे चलेंगे, बहुत आसान था इसलिए रिवीजन नहीं कराया है, आगे चलेंगे। When I went in to comfort the children, देखिए when I went, जब मैं अंदर गया, इन यानी वेंट इन, जब मैं अंदर गया, टू कंफर्ट दिलासा देने के लिए, the children बच्चों को, जब मैं बच्चों को दिलासा देने के लिए अंदर गया, जॉन आस्क्ड, जॉन ने पूछा, डैडी पिताश्री, are we going to die, क्या हम सभी मरने वाले हैं? I tried to assure him, मैंने उसे दिलासा दिया, मैंने उसे दिलासा देने की, ट्राइड है तो कोशिश की, मैंने उसे दिलासा देने की कोशिश की, that we could make it, कि हम बच जाएँगे या फिर हम बचने में सफल होंगे, ठीक है। बट डैडी, लेकिन पिताजी, ही वेंट ऑन, वह जारी रहा, यानी उसने आगे कहा, we aren't afraid of dying, हम मरने से नहीं डरते, if we can all be together, यदि हम एक साथ मरते हैं, यदि हम सभी एक साथ मरते हैं तो हम मरने से नहीं डरते। यू, आप, एंड मम्मी, और mummy, and Sue, Sue and I, Sue और मैं, आप, मम्मी, शू और मैं, यदि हम सभी एक साथ मरते हैं तो हम मरने से नहीं डरते। आगे चलेंगे। I could find no words with which to respond, यानी उत्तर देने के लिए मेरे पास शब्द नहीं थे, उत्तर देने के लिए मेरे पास शब्द नहीं थे। But I left the children's cabin, लेकिन बच्चों का कमरा मैंने छोड़ दिया, डिटरमाइंड या निश्चय करके, टू फाइट द सी, कि मैं समुद्र से लड़ूँगा, विथ एवरीथिंग I had, मेरे पास जो कुछ भी है, यानी मेरे पास जो कुछ भी है उससे मैं समुद्र से लड़ूँगा, यह निश्चय करके आई लेफ्ट चिल्ड्रंस कैबिन, मैंने बच्चों का कमरा छोड़ दिया। ठीक है। To protect the weakened starboard side, weakened जहाज के दाहिने कमजोर हिस्से को सुरक्षित करने के लिए, to protect the weakened starboard side, यानी स्टारबोर्ड साइड जहाज के दाहिने वीकेंड कमजोर हिस्से को प्रोटेक्ट सुरक्षित करने के लिए, I decided मैंने निश्चय किया, टू हीव टू कि मैं इसे उठा दूँगा, मैं इसे उठाऊँगा, यानी टूट करके नीचे गिर गया होगा या फिर थोड़ा सा तिरछा हो गया होगा, तो उसे उन्होंने उठाने का निश्चय किया। किससे उठा रहे हैं? With the undamaged port hull facing the oncoming waves. Oncoming waves मतलब आने वाली लहरें का फेसिंग सामना कर रहा था, अनडैमेज्ड मतलब होता है सुरक्षित। तो इस पूरे सेंटेंस का मतलब आपको डायरेक्ट बता दूँ तो जहाज के सुरक्षित निचले भाग से जो आने वाली लहरों का सामना कर रहा था। यानी इन्होंने निश्चय किया कि मैं उसे उठा दूँगा जहाज़ के सुरक्षित निचले भाग से, with the undamaged port hull, जहाज़ के सुरक्षित निचले भाग से। इसका मतलब हो गया जहाज़ के सुरक्षित निचले भाग से। Facing the oncoming waves, इसका मतलब हो गया फेस मतलब सामना करना, ऑन कमिंग वेव्स मतलब आने वाली लहरों का, जो आने वाली लहरों का सामना कर रहा था। समझ में आ गया? तो I decided to heave to, मैंने निश्चय किया कि मैं इसे उठा दूँगा जहाज़ के सुरक्षित निचले भाग से जो आने वाली लहरों का सामना कर रहा था। ठीक है, ये से आसानी से समझिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएँगे, मैं भी कंफ्यूज हो जाऊँगा। तो I decided to heave to, मैंने निश्चय किया कि मैं इसे उठा दूँगा, with the undamaged port hull, जहाज़ के सुरक्षित निचले भाग से, फेसिंग the incoming waves, जो आने वाली लहरों का सामना कर रहा था। Using an improvised sea anchor of heavy nylon rope, भारी नायलॉन की रस्सियों का प्रयोग करके सी एंकर यानी समुद्री लंगर बनाकर, and 222 litre plastic barrel of plastic, और दो 22 लीटर के प्लास्टिक मिट्टी के तेल के प्लास्टिक के डब्बों का प्रयोग करके। ठीक है, 22 लीटर के दो मिट्टी के तेल के डब्बों का प्रयोग करके। आसान है, कुछ भी नहीं है कठिन। आगे चलते हैं। That evening, उस शाम, मैरी, मैरी एंड I, और मैं, सैट टुगेदर, एक साथ बैठे, होल्डिंग हैंड्स, हाथ पकड़कर, यानी हाथ में हाथ डालकर उस शाम को मैरी और मैं एक साथ बैठे। As motion of the ship, motion यानी नाव की गति से, brought more and more water in through the broken planks, टूटे हुए तख्तों से यानी टूटे हुए तख्तों से और अधिक पानी अंदर आ रहा था। As the motion of the ship यानी नाव के चलने से, brought more and more water, बहुत अधिक पानी इन अंदर आ रहा था, थ्रू the broken planks, टूटे हुए तख्तों से। We both felt, हमें महसूस हुआ, हम दोनों को यह महसूस हुआ, the end की अंत वाज वेरी नियर, आ चुका है या फिर पास है। हम दोनों को यह एहसास हुआ कि हमारा अंत निकट आ रहा है। ठीक है। But wave walker, wave walker उनकी नाव का नाम था जिस पर वो यात्रा कर रहे थे। बट वेव वॉकर, लेकिन wave walker rode out the storm, तूफान से निकलने में सफल रही। एंड बाय the morning, और सुबह ऑफ जनवरी 6, और 6 जनवरी की सुबह को, विद the wind ईजिंग, जब हवा की वाइंड ही है, वाइंड ईजिंग जब हवा की रफ्तार कम हो गई यानी हवा धीमी हो गई। I tried to get a reading on sextant. Sextant जहाज में लगा एक यंत्र होता है जिससे लोग अपनी स्थिति जानते हैं कि वो किस जगह पर हैं, और भी बहुत सारी चीजें सेक्सटेंट से जानी जा सकती हैं। तो I tried to get a reading on the sextant, तो मैंने सेक्सटेंट को रीड करने का प्रयास किया, पढ़ने का प्रयास किया। Back in the chart room, मैं चार्ट रूम में वापस गया, यानी कि मैं चार्ट रूम में वापस गया। I worked on wind speed, मैंने हवा की गति पर काम किया। चेंजेस ऑफ कोर्स, रास्तों के बदलाव पर काम किया। ड्रिफ्ट, बहाव पर काम किया। एंड करंट, और धाराओं के बहाव पर, यानी दोनों की बात वही है कि धाराओं के बहाव पर काम किया। ड्रिफ्ट एंड करंट यानी धाराओं के बहाव पर काम किया। इन एन एफर्ट, और यह एक प्रयास था टू कैलकुलेट, कि मैं कैलकुलेट कर सकूं, गणना कर सकूं आवर पोजीशन, अपनी स्थिति का, यानी अपनी स्थिति की गणना करने का यह एक प्रयास था। The best I could determine, सबसे अच्छी बात जो मैं जान सका या पता लगा सका, वाज that, वो ये थी, we were somewhere, कि हम कहीं पर हैं, in one lakh fifty thousand kilometre of ocean, एक लाख पचास हजार किलोमीटर के समुद्र में हम कहीं पर हैं, लुकिंग फॉर, और ढूंढ रहे हैं, अ सिक्सटी फाइव किलोमीटर, पैंसठ किलोमीटर वाइड आइसलैंड, पैंसठ किलोमीटर वाला द्वीप ढूंढ रहे हैं। यानी सबसे अच्छी बात जो मैं पता लगा सका वो ये थी कि हम एक लाख पचास हजार किलोमीटर वाले समुद्र में कहीं पर हैं और पैंसठ किलोमीटर वाले द्वीप की खोज कर रहे हैं। आसान है, आगे चलेंगे। तो वाइल I was thinking, जब मैं विचार कर रहा था या फिर जब मैं सोच रहा था, शू, शू मूविंग पेनफुली, दर्द बर्दाश्त करते हुए अंदर आई। ठीक है, जब मैं थिंकिंग, जब मैं सोच रहा था, शू मूविंग पेनफुली यानी शू दर्द बर्दाश्त करते हुए मेरे पास आई। The left side of her head, उसके सर का बायां हिस्सा वाज now very swollen, बहुत ज्यादा सूज गया था। एंड हर ब्लैकेंड आइस, और उसकी काली आँखें नैरोड टू स्लिट, सूज गई थी, यानी नैरोड टू स्लिट एक रेखा जैसी हो गई थी। कहने का मतलब उसकी काली आँखें सूज गई थी। कहने का यहाँ पे सीधा सीधा अगर हम ऐसे कहें कि उसकी काली आँखें सूज कर लकीर की तरह हो गई थी, यानी बहुत कम ही खुल रही थी। जैसे पहले आपकी आँखें इतना खुल रही हैं तो अब सूज गई हैं तो बस इतना सा ही खुल रही थी, बस ये इतना सा। तो वही कह रहे हैं कि उसकी आँखें सूज गई थी और उसकी काली आँखें यहाँ पे वर स्वॉलन, उसका सर का बायां हिस्सा बहुत ज्यादा सूज गया था। एंड हर ब्लैकेंड आइज, और उसकी काली आंखें सूज कर लकीर की जैसे हो गई थी। यहाँ पर देखिए कि उसकी काली आंखें छोटी होकर केवल रेखा चित्र बन गई थी, यानी उसकी जो आंखें थी वो सूजने की वजह से लकीर जैसी लग रही थी। She gave me a card, उसने मुझे एक कार्ड दिया। शी हैड मेड, जो उसने बनाया था, उसने मुझे एक कार्ड दिया जो उसने बनाया था। ऑन द फ्रंट, सामने यानी कार्ड पर, she had drawn characters of Mary and me, उसने मैरी का और मेरा मजाकिया चित्र बनाया था। विथ द वर्ड्स, और उन पर लिखा था, यानी कार्ड पर उसने मैरी का और मेरा मजाकिया चित्र बनाया था और कार्ड पर लिखा था, here are some funny people, ये कुछ मजाकिया लोग हैं। Did they make you laugh, क्या इन्हें देखकर आपको हंसी आती है? I laughed a lot as well, मुझे तो बहुत हंसी आती है। यानी उसने लिखा था कि here are some funny people, यहाँ पर कुछ मजाकिया लोगों का चित्र है। Did they make you laugh, क्या इन्हें देखकर आपको हंसी आती है? I laughed a lot as well, मुझे तो बहुत हंसी आती है। Inside was a message, card के अंदर एक संदेश था। ओह how I love you both, अरे मैं आप दोनों को कितना प्रेम करती हूँ। सो this card, इसलिए यह कार्ड है, is to से thank you, आपको धन्यवाद देने के लिए, एंड लेट्स होप, और यह आशा करने के लिए, फॉर the best, कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसलिए मैं ये कार्ड दे रही हूँ आप दोनों को धन्यवाद देने के लिए और इस उम्मीद से कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। Somehow we had to make it, किसी तरह से हमें मेक it, सफल होना है, किसी भी तरह से हमको सफल होना है। बार बार रिवीजन नहीं करा रहा क्योंकि ज़्यादा कुछ है नहीं, आसान सा है सेंटेंस, बहुत ज़्यादा हार्ड सेंटेंस नहीं है, बस वर्ड मीनिंग्स ऐसी हैं जिन्हें शायद आपने पहली बार देखा है। चलिए आगे। I checked, मैंने जांचा, एंड रीचेक्ड, और दोबारा जांचा, माई कैलकुलेशंस, अपनी गणनाओं को। मैंने अपनी गणनाओं को जांचा और दोबारा जांचा, यानी मैंने अपनी गणनाओं को बार बार जांचा। We had lost our main compass, हमने अपना मुख्य कंपास खो दिया था। लॉस्ट मतलब खोना। एंड I was using, और मैं प्रयोग कर रहा था, अ स्पेयर, एक खराब कंपास प्रयोग कर रहा था। मैंने, मतलब हमने अपना मुख्य कंपास खो दिया था और एक खराब कंपास प्रयोग कर रहा था, which had not been corrected, जिसे सही नहीं किया गया था, फॉर मैग्नेटिक वेरिएशन, चुंबकीय बदलाव के लिए, यानी जिसे चुंबकीय बदलाव के लिए सही नहीं किया गया था।
फिर से कि I checked and rechecked my calculations, मैंने अपनी गणनाओं को जांचा और दोबारा जांचा। We had lost our main compass, हमने अपना मुख्य कंपास खो दिया था। And I was using a spare, और मैं एक खराब कंपास यूज कर रहा था। Which had been, which had not been corrected for magnetic variations, जिसे चुंबकीय बदलाव के लिए ठीक नहीं किया जाए, ठीक नहीं किया गया था। Which had not been corrected for magnetic variation, जिसे चुंबकीय बदलाव के लिए ठीक नहीं किया गया था। I made an allowance, allowance मतलब होता है मैंने इसका जायजा लिया। I made an allowance, इसका मैंने इसका जायजा लिया। तो यहाँ पर हो गया, आगे चलते हैं। मैंने इसका जायजा लिया फॉर दिस, यानी मैंने इसका जायजा लिया, सीधी सीधी बात। एंड अनदर एस्टिमेट, और दूसरा अनुमान लगाया ऑफ द इन्फ्लुएंस, प्रभाव का, और प्रभाव का दूसरा अनुमान लगाया of western currents. Western currents मतलब पश्चिमी धाराओं का, पश्चिमी धाराओं के प्रभाव का दूसरा अनुमान लगाया। फिर से वेस्टर्न करंट्स मतलब पश्चिमी धाराएँ, इन्फ्लुएंस मतलब अनुमान, अनदर एस्टिमेट, सॉरी इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव, अनदर एस्टिमेट मतलब दूसरा अनुमान। तो पश्चिमी धाराओं के प्रभाव का दूसरा अनुमान लगाया which flow, जो बहती हैं through this part of the Indian Ocean, जो भारतीय महासागर के this part, इस हिस्से में बहती हैं, जो भारतीय महासागर के इस हिस्से में बहती हैं। अबाउट टू पी एम, लगभग दो बजे, I went on deck, मैं डेक पर गया, एंड आस्क लैरी, और लैरी से कहा टू स्टीर, कि वह चलाए, अ कोर्स ऑफ 185 डिग्रीज, यानी मैंने लैरी से कहा कि वो नाव को 185 डिग्री पर चलाए। देखिए हम लोग यहाँ पर चलते हैं तो हम ऐसे चलते हैं ना कि उत्तर चल रहे हैं, दक्षिण चल रहे हैं, पूरब चल रहे हैं, पश्चिम चल रहे हैं, लेकिन नाव जब समुद्र में चलती है ना तो वो डिग्री पर चलती है, ठीक है। तो वही कहते हैं जैसे हमारे लिए उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम है, उसी तरह से वहाँ पे उसके लिए डिग्री होता है, 180 डिग्री, 90 डिग्री, ठीक है, उस तरह से। तो अबाउट दो पी एम, लगभग दो बजे, I went on deck, मैं डेक पर गया, and ask Larry to steer a course of 185 degree, और उससे कहा कि वह नाव को 185 डिग्री पर चलाए। If we were lucky, यदि भाग्य हमारा साथ देता है तो I told him with a conviction, मैंने उसे दृढ़ निश्चय से यह बताया, I did not feel, जो मुझे खुद ही महसूस नहीं हो रहा था, यानी उसे दृढ़ निश्चय से तो बताया बट ये स्वयं दृढ़ नहीं थे, यानी इन्हें थोड़ा सा संदेह था, यानी थोड़े से संदेह के साथ मैंने दृढ़ निश्चय से उसे ये बताया कि यदि भाग्य हमारा साथ देता है तो he could expect to see, तो ही मतलब वह, could expect to सी देख लेगा, the Iceland द्वीप को, एट अबाउट फाइव पी एम शाम को 5 बजे। यदि भाग्य हमारा साथ देता है तो शाम को 5 बजे तुमको द्वीप दिख जाएगा।
ठीक है, आगे चलते हैं। Then with a heavy heart, फिर उदासी के साथ, फिर उदास होकर, I went below, मैं नीचे आ गया। क्लाइम्ड ऑन my bunk, अपने बंक पर चढ़ गया। एंड अमेजिंगली, और आश्चर्य की बात यह है, डोज्ड ऑफ, कि मैं सो गया। Then with heavy heart, और तब थोड़े से उदासी के साथ, I went below, मैं नीचे आया। क्लाइम्ड ऑन my bunk, अपने बंक पर चढ़ गया। एंड अमेजिंगली, और आश्चर्य की बात यह है, डोज्ड ऑफ, कि मुझे नींद आ गई। When I वोक, और जब मैं जागा, it was six P M, छह बज गए थे। इन्होंने कहा था कि पाँच बजे तुमको द्वीप दिख जाएगा ना, यानी लगभग पाँच बजे तक आप द्वीप तक पहुंच जाएंगे, इन्होंने कहा था ये बात, और इस बात पर इन्हें संदेह था, इसीलिए ये थोड़ा सा उदासी से नीचे आए थे कि क्या पता पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते हैं ना। तो यही कहते हैं कि when I वोक, और जब मैं जागा, it was six P M, तो छह बज गए थे। एंड ग्रोइंग डार्क, और अंधेरा हो रहा था। I knew, मैं जान गया, we must have missed the island, कि हम, मैं जान गया, we must have missed, कि छूट गया है the island, द्वीप। मैं जान गया कि द्वीप पीछे छूट गया है, क्योंकि ये तो सो गए थे। पाँच बजे इनको पहुंचना था, शायद ये पाँच बजे पहुंच जाते, इन्होंने अनुमान लगाया था, लेकिन छह बज गया। तो ये बात ये जान गए कि ये लोगों ने द्वीप को पीछे छोड़ दिया है। And with the sail we had left, and जो सेल, जो पाल है, we had left, हमारे पास जो पाल है, we couldn't hope, उससे यह आशा नहीं की जा सकती, टू बीट बैक, कि वापस जा सकते हैं, इनटू the western winds, यानी इन पश्चिमी हवाओं के, कहने का मतलब है we couldn't hope to beat back into the westerly winds, इन पश्चिमी हवाओं का सामना करके यात्रा नहीं की जा सकती। फिर से कि I knew we must have missed the island, मैं जान गया कि हमने द्वीप को पीछे छोड़ दिया है। And with the sail we had left, और जो पाल हमारे पास है, we couldn't hope, hope मतलब होता है आशा करना, बीट मतलब होता है हराना, बैक मतलब दोबारा, यानी दोबारा, जैसे इस रास्ते से यहाँ तक आ गए हैं तो अब पीछे जाना पड़ेगा ना, तभी तो द्वीप मिलेगा। तो कहते हैं beat back into the western, westerly winds, तो इन पश्चिमी हवाओं के विरुद्ध यात्रा करना संभव नहीं है, यानी अब हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते। ठीक है, और जो पत-, पाल हमारे पास है उसके साथ हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते, यहाँ पे ये कह रहे हैं। इतना बड़ा सेंटेंस है, मतलब बहुत छोटा सा है कि इन पश्चिमी हवाओं के विरुद्ध हम आगे नहीं बढ़ सकते। ठीक है, आसान है ना, कुछ भी कठिन नहीं है। आगे देखिए, एट that moment, उसी क्षण, टॉउसलेड हेड, बाल जहां पे हेड मतलब एक सर, टॉउसलेड मतलब बालों से बिखरा हुआ, तो बालों से बिखरा हुआ एक सर अपीयर्ड माय बंक, मेरे बंक के पास आया। तो उसी क्षण बालों से बिखरा हुआ एक सिर मेरे बंक के पास आया। Can I have a hug, क्या मैं गले मिल सकता हूँ? जोनाथन आस्क्ड, जोनाथन ने पूछा। Sue was right behind him, Sue उसके बगल में ही खड़ी थी, या फिर राइट बिहाइंड, बिहाइंड मतलब होता है पीछे, तो शू भी ठीक उसके पीछे खड़ी थी। Why am I getting a hug now, अब मुझसे गले क्यों मिल रहे हो? I asked, मैंने पूछा, यानी तुम लोग मुझसे गले क्यों मिल रहे हो? I asked, मैंने पूछा। तो because you are the best daddy in the whole world, क्योंकि आप इस दुनिया के सबसे अच्छे पिता हैं, एंड the best captain, और सर्वोत्तम कैप्टन हैं। माय सन रिप्लाइड, मेरे बेटे ने उत्तर दिया। Not today, आज तो नहीं, जॉन, यानी अपने बेटे से इन्होंने कहा जॉन आज तो नहीं, क्योंकि ये बहुत परेशान हो गए थे द्वीप को ढूंढने के चक्कर में और इन्हें द्वीप मिल नहीं रहा था, और जब ये सोकर उठे हैं तो इन्हें लग रहा है कि द्वीप पीछे छूट गया है, इसलिए ये निराश हैं। इसी बात पर इन्होंने कहा not today, आज तो नहीं, यानी जो तुम बातें कह रहे हो आज ये सत्य नहीं है। जॉन I am afraid, क्योंकि जॉन मुझे डर लग रहा है। जॉन ये सत्य नहीं है, यानी आज तो नहीं। देखिए मुझे डर लग रहा है, आज तो नहीं, हिंदी भी दिया है तो फायदा इसका ये उठा लेते हैं। मुझे डर लगता है यानी I am afraid, John मुझे डर लग रहा है, not today, आज तो नहीं। ये जो तुम बात कह रहे हो कि मैं दुनिया का सबसे बेस्ट डैडी हूँ और दुनिया का सबसे बेस्ट कैप्टन हूँ, ये बात आज सत्य नहीं है, क्योंकि हम लोग खो चुके हैं और मुझे द्वीप मिल नहीं रहा। इस बात से वो थोड़ा सा परेशान है, तो इसी बात को ध्यान में रखकर वो कहते हैं कि not today, आज नहीं, John I am afraid, John मुझे डर लग रहा है। वाई you must be, क्यों नहीं, you must be, आप हो। सैड शू, शू ने कहा in a matter of fact voice, यानी साफ आवाज से या सच्चे मन से शू ने कहा कि क्यों नहीं, आप हो। You found the island, आपने द्वीप ढूंढ लिया है। What I shouted, क्या, मैं चिल्लाया। It's out there, हाँ वो बाहर है, इन फ्रंट ऑफ अस, ठीक हमारे सामने। दे चोरस्ड, उन्होंने एक साथ कहा, एज बिग एज बैटलशिप, इतना बड़ा जैसे युद्धपोत हो। यहाँ पे युद्धपोत भी दिया है, युद्धपोत बैटलशिप यानी जो बैटल, युद्ध लड़ने के लिए जहाजें होती हैं वो बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, तो इतना बड़ा जितना बड़ा युद्धपोत।
आगे कहते हैं आई रश्ड ऑन डेक, मैं दौड़कर डेक पर गया, एंड गेज्ड, और गेज मतलब होता है घूरना, देखकर with relief at the stark outline of Isle Amsterdam, Isle Amsterdam द्वीप को देखकर गेज्ड विथ रिलीफ चैन की सांस ली। गेज मतलब होता है घूरना। The stark outline, यहाँ पे नंगी बहिर्रेखा, इसको छोड़ दीजिए, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होना आपको। यहाँ पे सीधी सीधी बात इतनी है कि आइल एम्स्टर्डम द्वीप को देखकर चैन की सांस ली। मैं भागकर डेक पर गया और आइल एम्स्टर्डम द्वीप को अपनी आंखों के सामने देखकर चैन की सांस ली। नंगी बहिर्रेखा मतलब वही आंखों के सामने जो चीज दिख रही है वही है, ठीक है। अपनी आंखों से देखा उन्होंने जब, तो उनको चैन की सांस आई, ठीक है। तो मैं दौड़कर डेक पर गया और आइल एम्स्टर्डम द्वीप को अपनी आंखों के सामने देखकर चैन की सांस ली। It was only a bleak piece, यह केवल पत्थर का टुकड़ा था, यानी यह एक ज्वालामुखी का टुकड़ा था। वॉल्केनिक रॉक, यानी वॉल्केनिक रॉक ज्वालामुखी का जो पत्थर होता है उसकी बात हो रही है यहाँ पे। कहने का मतलब है it was only, यह केवल था, अ ब्लीक पीस यानी of volcanic rock. Volcanic rock मतलब पत्थरों का ब्लीक पीस, यानी ज्वालामुखी के पत्थरों के टुकड़ों का यहाँ एक हिस्सा था, भाग था, ठीक है। तो ज्वालामुखी के पत्थरों का यह एक भाग था विथ लिटिल वेजिटेशन, जिस पर बहुत कम पेड़ पौधे थे, यानी पेड़ पौधे बहुत कम थे क्योंकि पत्थर ज्यादा था। द मोस्ट ब्यूटीफुल, फिर भी यह मोस्ट ब्यूटीफुल सबसे सुंदर द्वीप था, स्लैंड मतलब द्वीप, इन द वर्ल्ड, लेकिन फिर भी यह संसार का सबसे सुंदर द्वीप था। ये बात क्यों कही जा रही है यहाँ पे? जैसे आपको बहुत ज्यादा भूख लगी हो, बहुत ज्यादा भूखे हो आप, दो तीन दिन से भूखे हो, व्रत हो जैसे आपका एक दिन का कोई, और दूसरे दिन आपको खाना मिले, तो जो खाना मिलेगा ना, भले ही उसमें नमक हो या ना हो, वो कितना भी बेकार खाना बना हो, लेकिन वो आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि आप उसके लिए तड़पे हैं। उसी तरह से ये द्वीप के लिए तड़प गए थे, क्योंकि अगर द्वीप ना मिलता तो ये लोग मर जाते। इसीलिए इन्होंने कहा कि ये भले ही ज्वालामुखी के पत्थरों का एक टुकड़ा था, एक हिस्सा था, यानी ज्वालामुखी के पत्थरों से बना द्वीप था, बट फिर भी यहाँ पर ये दुनिया का सबसे अच्छा द्वीप था, ठीक है। विथ लिटिल वेजिटेशन, जिस पर बहुत कम पेड़ पौधे थे, यानी इस द्वीप पर बहुत कम पेड़ पौधे थे, फिर भी ये दुनिया का सबसे अच्छा द्वीप था। तो वी एंकर्ड ऑफ शोर, तो एंकर मतलब होता है लंगर डाले रखा, ऑफ शोर मतलब किनारे पर, फॉर द नाइट यानी पूरी रात हमने किनारे पर लंगर डाले रखा। एंड द नेक्स्ट मॉर्निंग और अगली सुबह, ऑल twenty one, twenty eight inhabitants, देखिए केवल अट्ठाईस लोग ही उस द्वीप पर रहते थे, तो और अगली सुबह उस द्वीप पर रहने वाले सभी अट्ठाईस लोगों ने चीयर्ड अस, हमारा साहस बढ़ाया। चीयर्ड अस मतलब होता है चीयर करना, कंग्रेचुलेट करना, साहस बढ़ाना। तो और अगली सुबह उस द्वीप पर रहने वाले सभी 28 लोगों ने हमारा साहस बढ़ाया। They helped us ashore, और वो हमें तट पर ले गए, किनारे पर ले गए। ठीक है, आगे देखेंगे। तो with land under my feet again, again मतलब दोबारा, लैंड मतलब भूमि, तो विथ लैंड भूमि को अंडर my feet again अपने पैरों के नीचे फिर से पाकर, यानी जमीन को अपने पैरों के नीचे फिर से पाकर, my thoughts मैंने विचार किया, वर फुल ऑफ लैरी, लैरी के बारे में, एंड हार्बी और हार्बी के बारे में। तो मैंने लैरी और हार्बी के बारे में विचार किया जो चीयरफुल प्रसन्न रहे एंड ऑप्टिमाइजिक यानी आशावादी रहे, अंडर the direst stress यानी इस भयानक स्थिति में भी, इस भयंकर स्थिति में भी दोनों प्रसन्न और आशावादी रहे। इसको छोटा-छोटा करके पढ़ेंगे, ठीक है। यहां तक हो गया है हमारा, ध्यान रखिएगा। देखिए, with land under my feet again, जमीन को अपने पैरों के नीचे फिर से पाकर, my thoughts were full of Larry, मैंने लैरी और हार्बी के बारे में सोचा, चीयरफुल एंड ऑप्टिमिस्टिक जो प्रसन्न और आशावादी रहे, अंडर the direst stress इस भयंकर स्थिति में, इस भयंकर समय में, इस भयंकर, चलिए ठीक है इतना ही बोलते हैं, ठीक है। तो इस भयंकर समय में भी जो प्रसन्न और आशावादी रहे, लैरी और हार्बी के बारे में मैंने सोचा। यहां तक हो गया। एंड मैरी, और मैंने मैरी के बारे में सोचा, who stayed at the wheel, जो व्हील पर थी, व्हील मतलब हैंडल, मैंने बताया था ना कि नाव को चलाने के लिए व्हील होता है, तो जो व्हील पर बैठी थी, for all those crucial hours, इस जो कि इस भयंकर या फिर इस कठिन समय में व्हील पर बैठी हुई थी, यानी जो संकट के समय व्हील पर यानी पहिए पर, चालन पहिए पर बैठी हुई थी। ठीक है, यहाँ पे आसानी से कह सकते हैं कि who stayed जो टिकी हुई थी या बैठी हुई थी, एट the wheel चालन पहिए पर, व्हील पर, for all those crucial hours इस संकट के समय में। ठीक है, आगे देखेंगे। Most of all I thought of seven year old girl, और सबसे ज्यादा I thought मैंने सोचा सेवन ईयर ओल्ड गर्ल, उस सात वर्ष की बच्ची के बारे में, who did not want us to worry, जो हमें चिंतित नहीं करना चाहती थी, अबाउट अ हेड इंजरी, अपनी सर की चोट के बारे में। और सबसे ज्यादा मैंने उस सात वर्ष की बालिका के बारे में सोचा जो हमें अपने सर की चोट के बारे में चिंतित नहीं करना चाहती थी। Which subsequently took six minor operation, जिसे ठीक करने के लिए छह छोटे ऑपरेशन करने पड़े, to remove a recurring blood clot, खून के थक्कों को हटाने के लिए या निकालने के लिए, बिटवीन स्किन एंड स्कल, चमड़ी और खोपड़ी, चमड़ी और खोपड़ी के बीच ब्लड क्लॉट, खून के थक्कों को रिकवरिंग निकालने के लिए, रिमूव रिकवरिंग, खून के थक्कों को निकालने के लिए छह छोटे ऑपरेशन करने पड़े, यानी with subsequent took six minor operation, जिसे ठीक करने के लिए छह छोटे ऑपरेशन करने पड़े। To remove a recurring blood clot, खून के थक्कों को हटाने के लिए बिटवीन स्किन एंड स्कुल, चमड़ी तथा खोपड़ी के बीच से। And of a six year old boy, और उस छह वर्ष के छोटे बच्चे के बारे में सोचा, who was not afraid to die, जिसे मरने से डर नहीं लगता था। तो इस तरह से हमारा चैप्टर फाइनली खत्म हो चुका है। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वह भी इसका लाभ ले सकें। अगले वीडियो लेक्चर में नए लेक्चर के साथ फिर से मिलते हैं। धन्यवाद।